Pushpa Impossible serial के सभी फैंस को मेरा नमस्कार। तो फ्रेंड्स, आज की कहानी बहुत खास तो नहीं है, लेकिन फिर भी अच्छी है। चलिए तो आगे की कहानी मैं सुनाऊं। तो आज के एपिसोड में दिखाया गया है कि उन चारों महिलाओं को किडनैप करके किडनैपर्स जो हैं एक गुप्त जगह पर छोड़ देते हैं और वो चारों डरी हुई सी, सहमी हुई सी वहाँ पे हैं, लेकिन तभी उन्हें किसी के पैर की आवाज़ सुनाई पड़ती है तो वो वो लोग एक मोटा सा डंडा लेके दरवाजे के पीछे खड़ी हो जाती हैं। जैसे ही वो किडनैपर दरवाजे का ताला खोल के अंदर आता है तो वो लोग पीछे से उसके सिर पर वार करती हैं। उस सिर पे वार करने से उसे चोट लगती है और वो पीछे मुड़ता है, अपने सिर को दबाए हुए, चोट को दबाए हुए पीछे मुड़ता है। तो पुष्पा देख के हैरान हो जाती है कि ये किडनैपर कोई और नहीं, खुद जुगल है। जुगल को देखने के साथ ही पुष्पा जो है हैरान हो जाती है, लेकिन जुगल को कोई हैरानी नहीं होती है। जुगल को हैरान नहीं देखकर पुष्पा को ताज्जुब होता है और पुष्पा कहती है कि हम सोचते रहे कि हमारा किडनैप वीरेन सेतलवाड़ ने किया होगा, लेकिन ये तो उल्टा हुआ। जुगल, तूने इतना ओछा काम कैसे किया? हम महिलाओं का किडनैप करके तुझे क्या मिला? तू भी ठीक वीरेन के जैसा ही हो गया ना। तो इस पर जुगल पुष्पा को कहता है, अगर मैंने तुम लोगों का किडनैप नहीं करवाया होता तो अभी तक वीरेन भाई साहब तुम लोगों का किडनैप करवा देते, और अगर वीरेन भाई साहब तुम लोगों का किडनैप करवाते थे तो सोचो कि क्या होता। अब दूसरी तरफ़ वीरेन सेतलवाड़ परेशान है कि पुष्पा और वो तीनों महिलाएँ कहाँ गई। तभी वो सुनील से कहता है कि हो ना हो ये जुगल की चाल है, मेरे नाक के नीचे से अगर इन चारों को कोई किडनैप कर सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ जुगल है, और जुगल ने इस बार फिर से मुझे मात दी है, लेकिन वो कितना मुझे मात देगा उसे मालूम नहीं है कि मैं क्या चीज़ हूँ। अब कहानी में आगे अश्विन के ऑफिस का सीन दिखाया गया है। मयूर अग्रवाल साहब यानी कि कंपनी के चेयर चेयरमैन साहब ऑफिस में बैठे हुए हैं मीटिंग में, और वो अश्विन को कहते हैं कि आज तुम्हें प्रेजेंटेशन दिखाना है, चूँकि अभी बहत्तर घंटे हुए नहीं हैं, लेकिन मुझे पता चला कि तुमने अपना प्रेजेंटेशन पूरा कर लिया है। तो यहाँ पे अश्विन को प्रेजेंटेशन पूरा करवाने में दीप्ति का हाथ रहता है। दीप्ति बहुत अच्छे से समय से, निश्चित समय से पहले ही अश्विन को हेल्प करती है और उसका प्रेजेंटेशन पूरा करवा देती है। मयूर साहब के सामने और बाकी जो बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स के मेंबर हैं, उन सभी के सामने अश्विन जो है बहुत अच्छे से अपना प्रेजेंटेशन देता है। मयूर साहब उससे कुछ प्रश्न करते हैं और उन सारे प्रश्नों का जवाब भी अश्विन काफ़ी स्मार्टली देता है। अश्विन के प्रेजेंटेशन से मयूर साहब यानी कि चेयरमैन साहब काफ़ी खुश होते हैं और वो कहते हैं कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम बहत्तर घंटे से पहले अपना प्रेजेंटेशन दे पाओगे। तो मन मन ही मन अश्विन जो है वो दीप्ति को शुक्रिया कहता है। उसके बाद मयूर साहब, चेयरमैन साहब अश्विन को कहते हैं कि अगर तुमने प्रेजेंटेशन पूरा नहीं किया हो, होता तब तो तुम्हें मैं सजा में नौकरी से निकाल देता, लेकिन अब जबकि तुमने प्रेजेंटेशन समय से पहले पूरा कर दिया है तो तुम्हें मैं इनाम दूँगा। और इनाम ये है कि अब इस प्रोजेक्ट को तुम पूरी तरह से हैंडल करोगे। ये बात अश्विन को इतनी खुश कर जाती है कि वो घर आने के साथ सबसे पहले दीप्ति को ये खबर सुनाता है। दीप्ति खुश होती है, लेकिन वो अश्विन को बोलती है कि अश्विन, एक फ़िक्र की बात है कि माँ अभी तक पाटन ठीक से पहुँची है कि नहीं, ये क्लियर नहीं हो रहा है। ये बातें पीछे खड़ी राशि भी सुन लेती है। चूँकि राशि आज उस अजनबी के बारे में अपने भाई भाभी से बात करना चाहती थी, लेकिन जब वो लोग देखते हैं, राशि देखती है कि ये लोग मम्मी को लेके परेशान है तो वो चुप हो जाती है। अश्विन मास्टर साहब को फ़ोन करता है और पुष्पा के बारे में यानी कि अपनी मम्मी के बारे में पूछता है। मास्टर साहब कहते हैं कि अभी तक तो मुझे पुष्पा की कोई खबर नहीं है, लेकिन जैसे ही पता चलेगी मैं तुम्हें बताऊँगा। पुष्पा को लेके अश्विन और दीप्ति काफ़ी फिक्रमंद हो जाते हैं। अब दूसरी तरफ़ जुगल, पुष्पा और बाकी तीनों महिलाओं को लेकर एक अच्छे से गुप्त जगह पे आता है और वहाँ पर सभी को चाय पिलाता है। सभी चाय पी रहे होते हैं, तभी पुष्पा जुगल से कहती है कि तुमने इतना ओछा काम किया क्यों? क्यों तुमने हम महिलाओं को विवश किया, इस तरीके से हमारा किडनैप किया? तो फिर से एक बार जुगल कहता है कि मैंने किडनैप करके तुम लोगों को वीरेन सेतलवाड़ के प्रहार से बचाया है। अभी वो किडनैप करता तो तुम्हें मालूम नहीं है कि क्या होता। उसके बाद तभी पुष्पा के पास अश्विन का फ़ोन आता है और पुष्पा अश्विन का फ़ोन उठाती है। अश्विन पुष्पा से पूछता है कि माँ तुम अभी तक कहाँ हो, सभी यहाँ पे घबरा रहे हैं। तो पुष्पा कहती है मैं बिल्कुल ठीक हूँ और तुम लोग बिल्कुल मत घबराओ, बीच में कुछ ऐसी बातें हो गई थी जिसके कारण मैं फ़ोन नहीं उठा पाई। उसके बाद फिर से एक बार पुष्पा जुगल को कहती है कि नहीं, तुम्हारी ज़रूर कोई चाल है, तुम ज़रूर हम लोगों के साथ कोई गेम खेल रहे हो। तो जुगल कहता है कि मैं कोई गेम नहीं खेल रहा हूँ, बल्कि मैं वीरेन भाई साहब के उस कहर से तुम चारों महिलाओं को बचा रहा हूँ, फिर भी तुम्हारा क्या है? अगर यहाँ पे वीरेन भाई साहब के किसी भी कहर से कुछ होगा तो तुम वापस मुंबई भाग जाओगी, लेकिन इनका क्या? उसके बाद पूजा का समय होता है और जुगल जो है वो पूजा करने लगता है। फिर पूजा करने के बाद वो फिर पुष्पा से कहता है कि तुम्हारा क्या है, तुम मुंबई से चली जाओगी कुछ भी यहाँ होने से, लेकिन मुझे जब भी याद आता है कि कांजी साहब के साथ क्या हुआ था। कांजी साहब ने जब उन चारों कारीगरों को सिखाना शुरू किया था टीम बना के, तो क्या किया था भुवन काका ने, चारों को मरवा दिया था। आज वही काम तुम कर रही हो। ठीक है कि तुम गुरुजी के सपनों को पूरा करना चाहती हो और करो भी, लेकिन उनके सपनों को पूरा करने के लिए तुम वीरेन भाई साहब से टक्कर मत लो, वरना ये जो तीनों महिलाएँ हैं ना, जिनको कि तुम अपने साथ मुंबई ले जाना चाहती हो, कारीगर का काम सिखा के इन्हें आत्मनिर्भर बनाना चाहती हो, इन्हें भी वीरेन भाई मार डालेंगे और मैं नहीं चाहता हूँ कि फिर से इतिहास दोहराए। तो पुष्पा कहती है कि डरने से कुछ नहीं होता है जुगल, हिम्मत करने से होता है। जब तक हम डरते रहेंगे तब तक वीरेंद्र सेतलवाड़ हमारे डर का फायदा उठाता रहेगा, सारे कारीगरों कारीगरों को अपना बंधुआ मजदूर बना के रखेगा, इन्हें भीख देगा, हक नहीं देगा। पुष्पा की इन बातों को सुनकर जुगल को अपनी पत्नी सुब्रा याद आ जाती है। ठीक सुब्रा भी इसी तरह पुष्पा की तरह बातें किया करती थी, कारीगरों के हक की बातें किया करती थी और उससे कहती थी कि मैं मैं ये मुहिम को इतना सफल बनाऊँगी कि हर हर कारीगर को उसका हक मिलेगा। लेकिन फिर वो वही बात फिर से पुष्पा को समझाता है कि देख पुष्पा, तू मेरी बात को समझ, तू वीरेन भाई साहब से पंगा मत ले, उनके उनसे टक्कर मत ले, तुझे जो करना है कर, पर तू उनसे टक्कर ना ले। तुझे मालूम नहीं है कि वो शुरू से शतरंज क्यों खेलते रहे, क्योंकि उनके लिए बिजनेस भी शतरंज की चाल है। वो अपने शतरंज की चाल की तरह ही अपने बिजनेस में भी नई नई चाल चलते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की कहानी बस यहीं तक थी। यहाँ पे जुगल और पुष्पा का जो ये बहस चल रहा है, यहीं पे कहानी को रोकी गई है। अब आगे की कहानी में जो कल दिखाया जाएगा, मैं उसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। कल के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि वीरेंद्र सेतलवाड़ के गोदाम से तीन पटोलों की चोरी हो गई है और वो तीनों पटोलों की चोरी चोरी का इल्ज़ाम चंद्रिका, कुसुम और रमीला पे लगाया है और वो कहीं ना कहीं सुनील से कह के ये तीनों पटोले उन तीनों महिलाओं के घर पे रखवा दिया है ताकि पुलिस जब चेक करे तो वो तीनों पकड़ी जाएँ। तो फ्रेंड्स, कल के एपिसोड में हम लोग देखेंगे कि इन तीनों महिलाओं पे चोरी जो है साबित होती है नहीं। तब तक के लिए बाय बाय।